तो ये मेरा main router है फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला। ये सेकंड router है, इसमें कोई भी लैन या वैन वायर कनेक्टेड नहीं है। और मैं ये आपको वाईफाई यहाँ पे ऑन है, Tenda wireless, ये देखो Tenda Tenda wireless connected है, नेट ऑफ है। यूट्यूब ओपन करके दिखाता हूँ, देखो यहाँ पे नेट चल रहा है और कोई वायर यहाँ पे कनेक्टेड नहीं है।
So hi guys, welcome back to my new video. और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास कोई सेकंड router है और आपको उसे अपने main router से कनेक्ट करना है, जैसे यहाँ पे मेरे पास ये है मेरा main router जो कि यहाँ पे लगा हुआ है अभी, और मेरे पास ये सेकंड router है। और अब ये मेरे को अगर जैसे मेरे को अपने सेकंड फ्लोर पे करना होता है कनेक्ट वाईफाई, तो फिर ये वाले की रेंज इतनी अच्छे से नहीं आ पाती। तो अगर सेकंड router को आपको main router से कनेक्ट करना है तो एक तो दो मेथड होते हैं इसके। एक तो आप अपनी वैन वाली केबल से कनेक्ट कर सकते हो, वैन या फिर लैन वाली केबल से। सेकंड मेथड है जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, आप इन्हें wirelessly भी कनेक्ट कर सकते हो, जो कि wireless रिपीटिंग की तरह एक्ट करेगा ये आपका सेकंड router जो है ये। सो इसे सबसे पहले स्टार्ट करने के लिए इसे आपको यहाँ पे पीछे दे रखा होगा या फिर साइड में दे रखा होगा बाकी राउटर्स के अंदर, यहाँ पे डब्ल्यू पी एस या फिर रीसेट का बटन होगा, रीसेट का बटन बोलते हैं इसे वैसे तो। ये आपको प्रेस करके रखना है टेन सेकेंड्स के लिए, ठीक है। फिर यहाँ पे जो ये लाइट है ये फिर से एक बारी ब्लिंक, हाँ ये सारी लाइट एक बारी ब्लिंक होगी, इसका मतलब ये रीसेट हो गया। रीसेट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना लैपटॉप या फिर कोई भी फ़ोन लेना है। तो यहाँ पे मैं जैसे लैपटॉप में दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले ये आपको, ये तो मेरे दोनों ये वाले वाईफाई हैं जो main router वाले हैं। तो ये वाला जो Tenda है, हाँ ये वाला है, और इसे कनेक्ट कर लेना है आपको, ठीक है। Then connect करने के बाद ये आपका ऑटोमेटिकली पेज खुल जाएगा ये वाला। इसमें पहले सबसे पहले आप पासवर्ड सेट कर लो, ओके। और यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेनी है डायनेमिक आईपी, जो कि ऑटोमेटिक आईपी होती है, हमें मैनुअली नहीं डालनी पड़ती है, खुद ही सेलेक्ट करता है। Then okay कर दिया। इसके बाद अभी इसे क्लोज़ कर दो। यहाँ पे जो भी पासवर्ड यहाँ पे मैंने
One two three four five six seven eight, then next, yes, ये कनेक्ट हो गया। अब आपको डायरेक्ट फिर से क्रोम पे जाना है। एंड क्रोम पे जाने के बाद यहाँ पे आपको आईपी एड्रेस टाइप करना है one nine two dot one six eight dot zero point one. ये डॉट ज़ीरो पॉइंट वन से भी खुल सकता है और डॉट वन पॉइंट वन से भी खुल जाना, दोनों आप ट्राई करके देख लेना। Then यहाँ पे आपको जैसे मेरा तो ये टेंडा का राउटर है ये, और वो जो मैं आपको आईपी एड्रेस बता रहा था वो इसके पीछे भी लिखा होता है, ये देखो यहाँ पे, ठीक है। तो मेरा जैसे टेंडा का राउटर है तो इसमें तो अभी मैं आपको बता दूंगा कैसे होगा। बाकी अगर आपका जैसे टीपी लिंक या कोई और है तो उसमें आपका क्विक सेटअप करके कुछ आ रहा होगा, उसमें भी सेम ही होता है, बस आपको नेक्स्ट करने के बाद अभी जो मैं आपको बताऊंगा सेटिंग्स वो ही होती हैं। तो यहाँ पे जाने के बाद आपको सीधा wireless रिपीटिंग पे जाना है। wireless रिपीटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको यूनिवर्सल रिपीटर पे ऑप्शन पे टच करना है। Then यहाँ पे ये वाईफाई स्कैन करेगा जो भी आपका main router के नाम है। मेरे यहाँ पे main router का नाम ये Priyanshu two point four G है, तो अभी हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे ये सिग्नल स्ट्रेंथ भी बताया जाता है कि कौन कौन से वाईफाई की कितनी स्ट्रेंथ आ रही है। अभी ये साइड में ही रखा हुआ है तो इसकी हंड्रेड परसेंट स्ट्रेंथ है। Then okay करना है, ओके। और ये यहाँ पे पासवर्ड मांगेगा, इधर ये पासवर्ड डाला हुआ है मैंने अभी के लिए तो। Then यहाँ पे आके आपको ओके करना है। फिर ये अभी एक मिनट लेगा यहाँ पे, अभी मतलब राउटर को रीबूट करेगा, और रीबूट करने के बाद जैसे ही ये रीस्टार्ट होगा उसके बाद आपका वाईफाई आप देखना, आप कनेक्ट कर सकते हो। ओके कर दिया, अभी बस रीबूटिंग होगी इसकी हंड्रेड परसेंट तक। अब अगर हम ये रहा टेंडा के नाम से रीबूट होने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो गया। अब वो वाला जो आपका पेज होता है वो सिर्फ टेंडा वाईफाई डॉट कॉम करके खुलेगा, वो वन नाइन टू पॉइंट करके अभी डालोगे वो चीज़ भी बताता हूँ। तो जैसे ये टेंडा वाईफाई डॉट कॉम या फिर आपका टी पी लिंक करके जो भी है उसके लिए भी वहाँ पे शो कर देगा। जब रीबूट का ऑप्शन आता है, अभी जो प्रॉम्प्ट दिख रहे थे ना, वहीं प्रॉम्प्ट पे लिखा आता है कि अब आप इसका पेज खोलने के लिए वेबसाइट डालनी पड़ेगी। तो यहाँ पे देखो कनेक्शन में लिखा आ रहा है bridge successfully in universal repeater mode. तो यही हमने वाईफाई रिपीटिंग या फिर wifi range extender वाले मोड से हमने wirelessly कनेक्ट कर दिया है ये वाले वाईफाई को अपने main router से।
सो अब एक बार ये टेस्ट करके देख लेते हैं कुछ भी यहाँ पे यूज़ करके। सबसे पहले स्पीड टेस्ट चेक करके देख लेते हैं स्पीड कितनी आ रही है। और यहाँ पे टू पॉइंट फोर जी वाले के हिसाब से तो ठीक ही स्पीड आ रही है। बाकी वैसे फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाले के अंदर अगर ये फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला होता तो ज़्यादा स्पीड आती। बाकी सही है, wirelessly कनेक्ट कर रहा है तो वही ठीक भी है। और अब ये आप दूसरे फ्लोर पे भी यूज़ कर सकते हो अपने, या फिर ग्राउंड फ्लोर या सेकंड फ्लोर, जो भी आपको फ्लोर पे वो वो यूज़ करना है। एक मतलब नॉर्मल वाईफाई की जितनी रेंज होती है, आप अपने ये वाले वाईफाई को दूसरे फ्लोर या फिर दूसरे रूम तक भी यूज़ कर सकते हो। तो ये वाला मेथड था गाइज़। बाकी आप मेरे को नीचे कमेंट करके बताना अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है किसी भी चीज़ के अंदर। बाकी मैं आपको एक बार यहाँ पे नॉर्मली यूट्यूब भी सर्व करके दिखा देता हूँ, ठीक है। और कोई भी अगर प्रॉब्लम आ रही हो, कोई अगर आपका दूसरा राउटर हो आपको ना आ रहा हो, तो आप मेरे को नीचे कमेंट कर देना या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, मैं रिप्लाई कर दूंगा। अगर हेल्प कर सकता हूँ तो आपकी हेल्प कर दूंगा।
So thank you guys for watching the video. अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है किसी भी चीज़ में तो मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूँगा। आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना या फिर मेरे को इंस्टाग्राम पर मैसेज डाल देना, मैं रिप्लाई कर दूँगा।
Do. I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen, that shit is.